Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. Big Bash League 2022-23 का दसवां मुकाबला क्वेटा ग्लेडिएटर्स और लाहौर कलंदर के बीच में खेला जाने वाला है। PSL 2023 में हम बिग बैश की तरह ही धमाल मचा रहे हैं, बैक टू बैक सही प्रेडिक्शन जा रहे हैं। लाहौर कलंदर की बैटिंग भी स्ट्रगल कर रही है, क्वेटा की बैटिंग भी स्ट्रगल कर रही है, दोनों टीमों की गेंदबाजी अच्छी हो रही है। ऐसे में बहुत ही कमाल का मुकाबला होने वाला है ये, तो आप बने रहे इस वीडियो में हमारे साथ क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे दो रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहला ये कि अभी आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो और फेक चैनल्स को लेफ्ट कर दो। रियल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए, ऑथेंटिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में जाना है, कमेंट बॉक्स में जाना है, दोनों जगह पे आपको हमारा लिंक मिल जाएगा, वहीं से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। उसके अलावा जो भी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हैं उससे लेफ्ट कीजिए और ऑथेंटिक चैनल को ज्वाइन कीजिए। बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं, उनसे सावधान रहना है। टेलीग्राम ज्वाइन करने का बेनिफिट ये है कि वीडियो कभी कभार मैं नहीं बना पाता हूँ, जिन मैचों की नहीं बना पाता हूँ उनकी अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर आती है और फाइनल वर्डिक्ट भी वहीं पर आता है, फाइनल टीम भी वहीं पर आती है मैच से एक दो घंटे पहले। तो यहाँ पर सिर्फ ओवरव्यू में बताता हूँ, असली प्रेडिक्शन वहीं आता है। हमारा टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन कर लो, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर देना। एक हज़ार लाइक का टारगेट है इस वीडियो पर, बैक टू बैक प्रेडिक्शन सही जा रहे हैं तो एक हज़ार लाइक तो बनता है। तो ये जो मुकाबला है नेशनल स्टेडियम कराची में खेला जाने वाला इक्कीस फरवरी का दिन है, शाम साढ़े सात बजे से भारतीय समय अनुसार ये मुकाबला शुरू होगा। बैक टू बैक चौथा मुकाबला इस ग्राउंड पर खेला जाने वाला है। चौवन मुकाबले अब तक यहाँ पे हुए हैं, बीस मैच डिफेंड हुए, चौंतीस मैच यहाँ पे चेस हुए, एक सौ सत्तर के आसपास का एवरेज स्कोर है। बैक टू बैक चार मुकाबले खेले जा रहे हैं और जैसे जैसे यहाँ पे लगातार मैचेज हो रहे हैं विकेट गेंदबाजों को भी फेवर करने लगी है। वैसे तो यहाँ के विकेट बल्लेबाजों के फेवर में रहते हैं, ड्यू फैक्टर भी यहाँ पे इंपैक्ट डालता है अपना, बट यहाँ के विकेट गेंदबाजों और बल्लेबाजों दोनों को फेवर कर रही है। और मुझे जहाँ तक लगता है कि इस मैच में भी विकेट गेंदबाजों को भी फेवर कर सकती है, बल्लेबाजों को भी फेवर कर सकती है और एक सौ पचास एक सौ साठ के आसपास का टोटल हमें देखने को मिल सकता है। बात की जाए हेड टू हेड बैटल्स की, तो इन दोनों टीमों के बीच कुल चौदह हेड टू हेड मुकाबले खेले गए, जिसमें से सात सात मैच दोनों टीमें जीते हैं, यानी कि मामला फिफ्टी फिफ्टी का रहा है। आइए अब बात करते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देके आप सौ रुपये का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। सिंपल सा तीन काम करना है और सही स्पेलिंग के साथ प्रॉपर कॉन्टेस्ट के साथ हमारे वीडियो में पूछे गए सवाल का जवाब देना है। आज का हमारा सवाल ये है कि रिजवान को कौन आउट करेगा और कैसे आउट करेगा। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे लोग इसका जवाब दे सकते हैं। आइए अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्वेटा ग्लेडिएटर्स की, जो कि तीन मैच इस टूर्नामेंट में खेल चुकी है, एक जीती है, दो हारी है। आखिरी मुकाबला ये इस बार जालमी से हार कर आ रहे हैं। बैक टू बैक इनकी बैटिंग एक्सपोज हो रही है, इनके बल्लेबाज परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। जेसन रॉय और मार्टिन गप्टिल जैसे एक्सप्लोसिव ओपनर्स इस टीम के पास है, फिर भी ये टीम अच्छी शुरुआत नहीं दे पा रही है। लगातार खराब शुरुआत इस टीम के लिए कंसर्न बना हुआ है। आखिरी मुकाबले में कप्तान सरफराज अहमद और इफ्तिखार अहमद के अनुभव ने टीम की इज्जत को बचाया था। एक मैच पहले मार्टिन गप्टिल के शतक ने टीम की इज्जत को बचाया था, लेकिन ये इज्जत बचाने से काम नहीं चलेगा। थोड़ा सा एक्सप्लोसिव स्टार्ट तो करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा तेज शुरुआत तो करना ही पड़ेगा। आखिरी मुकाबले में अगर इनके ओपनर्स ने एक अच्छा स्टार्ट दिया होता, तेज शुरुआत दिया होता, तो शायद ये टोटल डिफेंड भी कर सकते थे, क्योंकि इनके गेंदबाज बहुत ही कमाल का प्रदर्शन कर रहे हैं। एक सौ चौवन का टोटल डिफेंड करते हुए शानदार काउंटर अटैक इनकी तरफ से हमें देखने को मिला। नजीम शाह लगातार अच्छी इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी कर रहे हैं, हसनैन दो दो तीन तीन विकेट लगातार ले रहे हैं, क्वेस्ट अहमद जैसा क्वालिटी बॉलर टीम के पास है, नवाज भी अच्छे फॉर्म में, तो गेंदबाजी बहुत ही अच्छी हो रही है। जरूरत है बस इनके ओपनर्स को अच्छी शुरुआत देने की, एक तेज शुरुआत देने की। उसके बाद मिडिल ऑर्डर में तो दमखम है ही, सरफराज, इफ्तिखार, हफीज, काफ़ी सारे क्वालिटी और एक्सपीरियंस खिलाड़ी मौजूद है जो कि मामले को डील कर सकते हैं और एक अच्छी शुरुआत को एक अच्छा फिनिशिंग टच दे सकते हैं। बात कीजिए अगर टॉप ओवर की तो उनकी तरफ से पहले टॉप ओवर हो सकते हैं मार्टिन गप्टिल, जो कि अभी एक दो मैच पहले ही 117 रन बनाया था, बहुत ही क्वालिटी बैटर है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, इस मैच में इनका बल्ला चल सकता है। दूसरे टॉप ओवर हो सकते हैं सरफराज, आखिरी मैच में 39 बनाया था, फॉर्म में आते हुए नजर आए थे, एक बार फिर से कप्तानी पारी खेलते हुए नजर आ सकते हैं। उसके अलावा नवाज भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, तो ये भी अच्छी गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। यहाँ की विकेट थोड़ी सी गेंदबाजों को फेवर करने लगी है तो अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। हसनैन दो विकेट तीन विकेट लगातार ले रहे हैं, इस वेन्यू पर अट्ठाईस विकेट ले चुके हैं, एक बार फिर से दो तीन विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। इफ्तिखार ने आखिरी मैच में शानदार फिफ्टी लगाई थी और नंबर्स लाहौर के खिलाफ बहुत ही अच्छे हैं, तो ये भी टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। बात कीजिए अगर लाहौर कलंदर की तो दो मैच ये खेले हैं, एक जीते हैं एक हारे हैं। डिफेंडिंग चैंपियन लाहौर कलंदर की टीम एक रन से एक मुकाबला जीती थी और उसके बाद आखिरी मुकाबले में इनकी बल्लेबाजी एक्सपोज हो गई। इनकी भी बल्लेबाजी इनके लिए कंसर्न बनी हुई है, इनकी बल्लेबाजी पूरी तरीके से फखार जमान पर डिपेंड है। फखार जमान अच्छे फॉर्म में, पिछले साल के लीडिंग स्कोरर थे, इस साल भी फिफ्टी के साथ शुरुआत की, लेकिन आखिरी मैच में जल्दी आउट हुए और इनकी टीम भी जल्दी ही कोलैप्स हो गई। फखार के आउट होते ही इनका काम तमाम हो जाता है। हालांकि इनके पास भी काफी सारे क्वालिटी बैटर्स है, फखार के अलावा सिकंदर राजा अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं, डेविड विच टीम को फिनिशिंग टच दे सकते हैं। तो इनकी बैटिंग बहुत ज़्यादा डीप है, डीप है, मजबूत है, काफ़ी सारे क्वालिटी बैटर्स हैं, बट फिर भी फखार जमान पर डिपेंडेंसी इस टीम के लिए कंसर्न बनी हुई है। बात की जाए अगर इनकी गेंदबाजी की तो भैया गेंदबाजी इनकी असली स्ट्रेंथ है। इनके पास गेंदबाजी में शाहीन शाह अफरीदी हैं जो कि इस टीम को लीड भी कर रहे हैं, हरीश रऊफ भी हैं इस टीम के पास, लेकिन ये दोनों अपने क्षमता के अनुसार अभी तक परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं। उम्मीद है कि इस विकेट पे, जहां पे चौथा मैच लगातार खेला जा रहा है, यहाँ के विकेट का फायदा उठाते हुए अपनी क्षमता के अनुसार हाई पोटेंशियल के साथ जो है ये दोनों खिलाड़ी गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे और अपनी टीम को मैच जिताएंगे। बात की जाए अगर टॉप फोर की तो इनकी तरफ से पहले टॉप फोर हो सकते हैं फखार जमान, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं। क्वेटा के खिलाफ 53, 70, बयासी, 410 रन बना चुके हैं और इस वेन्यू पर साढ़े सात सौ से ज़्यादा रन बना चुके हैं। इस मैच में इनका बल्ला चल सकता है। दूसरे टॉप फोर हो सकते हैं कमरान गुलमान, जो कि आखिरी मीट में क्वेटा के खिलाफ शानदार फिफ्टी जड़ी थी, फॉर्म भी बहुत ही अच्छा है, अभी पीएसएल में परफॉर्म नहीं किया लेकिन उससे पहले लगातार रन करके आ रहे हैं। उसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी दो विकेट लिया था आखिरी मीट में क्वेटा के खिलाफ, मुझे लगता है कि इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं और दो तीन विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। हरीश रऊफ छह पारियों में सिर्फ सिर्फ छह पारियों में नौ विकेट ले चुके हैं क्वेटा के खिलाफ और यहाँ के विकेट का इस्तेमाल करते हुए इस मैच में टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। हसन तलत 52 रन एक विकेट, 52 रन, 30 रन, आठ पारियों में सिर्फ आठ पारियों में दो सौ छियालीस एक क्वेटा के खिलाफ बना चुके हैं, गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं, तो ये भी इस मैच में टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। बात कीजिए अगर हमारी फैंटेसी टीम की तो हमारी फैंटेसी टीम के कैप्टन रहने वाले हैं फखार जमान और वाइस कैप्टन रहने वाले हैं हरीश रऊफ। ये हमारी सेफ टीम है, आपको हमारी रिस्की टीम, ग्रैंड लीग की टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगी। फाइनल टीम भी वहीं पर आती है। साथ ही साथ दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं, जो फाइनल प्रेडिक्ट होता है वो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही आता है, तो इसलिए हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना क्योंकि असली प्रेडिक्शन वहीं पर आता है। फेक से बच के रहना है, कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही ज्वाइन करना है। आइए अब बात करते हैं final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है फिफ्टी फिफ्टी का है, बट मुझे जहाँ तक लगता है कि लाहौर कलंदर की टीम ये मुकाबला जीत सकती है। जी हाँ, according to me defending champion Lahore Qalandar may be the winner of this match. बाकी मैं तो हमेशा से कहता हूँ, सुनो सबकी, करो अपनी, सबकी वीडियो देखो, सबका प्रेडिक्शन सुनो, बट सबकी वीडियो देखने के बाद, सबका प्रेडिक्शन सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. धन्यवाद।